Hi everyone, welcome to Magnet Brains Hindi Medium, जहाँ पे आपको मिलती है बिल्कुल ही free and quality education. This is your English educator Palak Rakhyani. Students, इस सेशन में हम बात करेंगे class 9th English chapter number 2, जिसका नाम है yayati, उसी के questions and answers की। इस चैप्टर का एक्सप्लेनेशन हम ऑलरेडी देख चुके हैं इसके Previous Video में, and in this particular video you will be able to solve all the questions जो आपकी बुक में दिए गए हैं, यानी in between the lesson and afterwards long answer questions, not to miss paragraph writing भी हम कवर करेंगे। सो Video के बिल्कुल एंड तक बने रहना ताकि आपके सारे डाउट्स जो हैं क्रिस्टल क्लियर हो जाएं। Let's begin with the question answers. Now Yayati lesson quickly से फटाफट से रिकॉल कर लेते हैं भाई, है ना, रिवीजन का यही टाइम होता है। Every time I tell you guys कि English मैं मानती हूँ यार और भी सब्जेक्ट्स पढ़ने अपने को, तो English कैसे पढ़ सकते हैं, मैं जो जो लेक्चर्स ले रही हूँ ना मेरे साथ पढ़ते जाओ। सो, अभी जब हम लेसन रिवाइज करेंगे तो तुम्हें सारी चीज़ें रिकॉल होनी चाहिए। yayati बेसिकली एक एम्परर का नाम था, एक राजा का नाम था, जो कि महाभारत से ये पूरी जो है कहानी ली गई है। महाभारत में जो पांडव थे ना, तो yayati उनके पूर्वज थे, he was one of their ancestors. तो होता क्या है, yayati जो है अपनी वाइफ देवयानी को काइंड ऑफ धोखा देते हैं बाय एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर। तो ये बात जो है देवयानी के पिताजी को अच्छी नहीं लगी, उन्हें बड़ा गुस्सा आया, जिनका नाम था शुक्राचार्य। तो शुक्राचार्य ने yayati को एक श्राप दिया, एक कर्ज दिया कि तुम जो है प्रीमेच्योरली ओल्ड हो जाओ, यानी अभी तुम जवान हो, तुम एकदम से बुढ़े हो जाओ, तुम्हारा बुढ़ापा आ जाए। तो yayati इससे बहुत ज़्यादा परेशान हो जाता है, अपने बेटों से रिक्वेस्ट करता है, पांच बेटों से, कि भाई मुझसे जो है ये बुढ़ापा ले लो और मुझे तुम्हारी जवानी दे दो, ताकि मैं जो है ये भौतिक सुख, संसारी सुख, वर्ल्डली लाइफ के प्लेजर्स थोड़े और इन्जॉय कर सकूं। तो अब जो उसका लास्ट यानी जो सबसे यंगेस्ट सन था जिसका नाम है पुरु, उसने जो है अपने पापा की जो है आज्ञा मानी, उसने उन्हें अपना जवानी या अपना यूथ जो है दे दिया। अब yayati को लगा यूथ में उसको सब सेटिस्फाई हो जाएगा, लेकिन नहीं हुआ। इतने सालों साल उसको सेटिस्फैक्शन, संतुष्टि मिली ही नहीं। So then he came to a conclusion, उसको ये अकल आई कि भाई संसारी या मटीरियलिस्टिक थिंग्स में कोई सुख नहीं है, चाहे तुम गोल्ड ले लो, बड़े बड़े बंगले ले लो, गाड़ियाँ ले लो, दूसरा जेंडर यानी वुमेन ले लो, nothing can satisfy your desire. आप जो है स्पिरिचुअलिटी से या जो जैसे संत होते हैं, ब्राह्मण होते हैं, ज्ञानी होते हैं, उनके जैसे रह के ही जो है आप पीस अटेन कर सकते हैं। सो, ये थी हमारी कहानी। अब क्विकली से let's come to the question answer. इसमें मैं बताती हूँ, आपके कन्वीनियंस के लिए मैंने पेज नंबर भी डाल रखा है। So come to page number 15, जहाँ पे है answer the following questions briefly. Now let me quickly tell you, briefly is basically तुम्हें बहुत लंबे आंसर नहीं लिखना है। Whatever is the question, give cut to cut answer. This applies to your examination as well. Exam में बेटा तुम जब आंसर लिखोगे ना, तो ये इतनी खुशी में कुछ बच्चे होते हैं कि ये वाला क्वेश्चन तो मुझे आता है, तो एक मार्क के आंसर में सात आठ लाइनें लिख के आ जाते हैं। So that is not done. आपको मार्क्स देखना है या क्वेश्चन का टाइप देखना है, उस हिसाब से आंसर देना है। सो लाइक ओवर हेयर यहाँ पे दिया है question number one, who was emperor Yayati? तो तुम्हें इसका क्लियर कट आंसर देना है। Emperor Yayati was one of the ancestors of the Pandavas. Ancestor basically क्या होते हैं? पूर्वज। स्पेलिंग हमको बिल्कुल सही लिखनी है। So you can keep a very short notebook with you जिसमें आप ये सारे आंसर नोट कर सकते हैं। ओके, चलिए moving on to question number two. How did Yayati become old? Who cursed him? Yayati कैसे बूढ़ा हो गया? किसने उसे कर्स यानी किसने श्राप दे दिया था? So Yayati became prematurely old by the curse of Sukracharya for having wronged his wife Devyani. Sukracharya कौन हुए? yayati के ससुर जी हुए और देवयानी के पिताजी, जिन्होंने उसे श्राप दिया था। सो अगेन स्टोरी की तरह समझोगे तो सभी कैरेक्टर्स के नाम बहुत अच्छे से याद हो जाएंगे। I hope it is clear. All right, moving on, question number three. Was Yayati devoid of sensual desires? क्या yayati के अंदर जो है सेंशुअल डिजायर, भौतिक सुखों के प्रति जो है विषय विकार के प्रति डिजायर नहीं थी? डिवॉइड का मतलब नहीं थी। तो बोले नहीं मैम, वो तो बहुत ही ज़्यादा जो है ना इस चीज़ के पीछे थे कि उन्हें ये सारे डिजायर फुलफिल करने हैं। So no, he was not. He was not यानी ही वॉज नॉट डिवॉइड। डिवॉइड का मतलब समझते हो ना, नहीं होना, नहीं होना, हिंदी में लिख के बता रही हूँ भाई। तो क्वेश्चन बेसिकली होता है क्या उनमें सेंशुअल डिजायर नहीं थी? तो बोलते हैं no, he was not devoid. चलो भाई, question four, what was the reply of his eldest son? तो जब yayati अपने बेटों से कह रहा था ये सब कि मुझे जो है अपनी जवानी दे दो, तो उसके एल्डेस्ट यानी सबसे बड़े बेटे ने क्या कहा? His eldest son replied that he could not do so, as the women and servants would mock at him if he took upon himself his father's old age. तो सबसे बड़ा बेटा कहता है यार पापा जी मैं तो ये नहीं कर पाऊंगा, क्योंकि जितने भी वुमेन हैं, लेडीज़ हैं, जितने अपने नौकर चाकर हैं, सर्वेंट्स हैं, वो सब मेरा मजाक उड़ाएंगे, मुझे टॉन्ट मारेंगे, हंसेंगे मेरे पीछे कि भाई जो है मैंने अपने पिताजी का ओल्ड एज दे ली। क्योंकि ओल्ड एज में क्या होता है भाई, रिंकल्स विंकल्स आ जाते हैं, इंसान बिल्कुल भी अनअट्रैक्टिव टाइप का हो जाता है भाई। तो इसीलिए जो है बड़े बेटे ने मना कर दिया। I hope it is clear. Okay, Moving on to question number five, why did he become angry? यहाँ पे ही कौन है भाई? हमारी स्टोरी का मेन कैरेक्टर कौन है? yayati. तो उसी पे है। yayati गुस्सा कब हो गया? तो याद करिए हमने लेसन में अकॉर्डिंग टू द लाइंस पढ़ा है। तो जब उसके तीन बेटों ने मना कर दिया, तीन बेटों ने, तब yayati को बहुत ज़्यादा गुस्सा आ गया। So he becomes angry as his three sons had declined to do as he wished. Decline यानी क्योंकि उनके बेटों ने मना कर दिया जैसी उसकी इच्छा थी, तो उसे गुस्सा आ गया बहुत ज़्यादा। चलो अब बोलोगे मैम फिर से क्वेश्चन नंबर वन कैसे आया है, क्योंकि now we have moved on to page number sixteen. तो यहाँ पे अगेन बॉक्स में आपको ऐसे दिए गए होंगे, answer the following questions briefly. तो इसमें क्वेश्चन नंबर वन है, what are the symptoms of an old man? Old man के सिम्टम, सिम्टम बेसिकली क्या होते हैं जो आपको आउटर अपीयरेंस पे दिखाई पड़े। तो क्या होते हैं एक बुढ़े आदमी के सिम्टम्स? तो in the old age strength and beauty are destroyed. ये आंसर मैंने अकॉर्डिंग, ये आंसर मैंने जो है बेटा, क्योंकि ओल्ड मैन के सिम्टम्स तो बहुत सारे होते हैं, तुम इस आंसर को जनरली भी दे सकते हो, लेकिन और अच्छे मार्क्स चाहिए तो according to the lesson answer किया करो। तो उनके बेटों ने कुछ कुछ सिम्टम बताए थे, या लेसन में भी बताए गए हैं कि ओल्ड मैन के क्या सिम्टम्स होते हैं। So in the old age strength यानी शक्ति और ब्यूटी यानी वो अट्रैक्टिवनेस चली जाती है, are destroyed. An old man cannot ride a horse और an elephant. His speech falters and he has to seek the help of others even to he keep his body clean. तो ये सारी लाइनें मैंने उनके बेटों ने कुछ कुछ कही थी, वहाँ से ली हैं कि एक बूढ़ा आदमी भाई घोड़ा वोड़ा भी नहीं चला सकता, हाथी नहीं चला सकता। तो घोड़े हाथी की बात कहाँ से है? क्योंकि वो राजा लोग थे भाई, है ना, तो उनके हिसाब से घोड़ा हाथी नहीं चला सकते। स्पीच फॉल्टर्स यानी बोलने में भी जो है ज़बान लड़खड़ाएगी। He has to seek help of others, और खुद के शरीर तक को साफ कर रखने के लिए उन्हें किसी दूसरे की ज़रूरत पड़ेगी। तो these are the symptoms of an old man according to the lesson. I hope it is clear. Okay, moving on to question number two. Who was Puru? Did he accept his father's proposal? तो पुरु कौन था? क्या उसने अपने पापा के प्रपोजल को यानी कही हुई बात को माना था, एक्सेप्ट किया था? So first answer is Puru was the youngest son of Yayati. अब एक चीज याद रखा करो, अगर एक क्वेश्चन में दो क्वेश्चंस पूछे गए हों तो जल्दबाजी में एक आंसर करके भग मत जाना, दोनों क्वेश्चंस को पैरा चेंज करके you can give the answer. तो पुरु जो है yayati का सबसे यंगेस्ट बेटा था। Yes, he gladly accepted his father's proposal and gave him his youth and relieved him of the sorrows of old age and the cares of the state. तो हाँ भाई, पुरु ने अपने पापा के प्रपोजल को एक्सेप्ट किया, बहुत ही खुशी खुशी उसने दिया। उसने कहा कि भाई पिताजी आपको जो दुख है उससे मुक्त करता हूँ। Cares of the state, state यानी जिस शासन पे वो राज करते थे, वो पूरा स्टेट होता है ना, तो उसकी भी आपको इतनी चिंताएँ नहीं करनी पड़ेगी, वो भी मैं संभाल लूँगा। So this is the answer to the question number two.
I hope it is clear. Moving on, question 3. Sensual desire is everlasting. Whose thought is this? किसने ऐसा सोचा कि सेंसुअल डिजायर, विषय विकार संबंधी जो इच्छाएं होती हैं वो सब जो है एवरलास्टिंग है, कभी खत्म नहीं हो सकती हैं। So this is the thought expressed by Yayati. He said this thought after he realized that the lust for materialistic pleasure is everlasting and can never be fulfilled. यानी ये उसने कब रियलाइज किया? जब उसे पता चला कि भौतिक सुखों, संस्कारी जो सुख हैं उससे जो है कभी भी प्यास यानी संतुष्टि नहीं आ सकती है, है ना। तब, तभी उसने कहा इट इज एवरलास्टिंग, यानी जितना मिलता जाए उतना और चाहिए। Okay, I hope it is clear. Moving on, question 4. Why did Yayati resume his old age? End में आई होप आपको याद होगा कि yayati अपने बेटे के पास वापस जाता है और कहता है बेटा मुझे मेरा बुढ़ापा वापस दे दो। So Yayati took back his old age as he had realized the unquenchable nature of sensual desire. Unquenchable का मतलब मैं बताती हूँ आपको बेटा। Quench का मतलब is basically thirst, जिसे हम कहते हैं ना प्यास बुझाना, is quench. Unquenchable यानी ऐसी प्यास जो बुझ ही नहीं सकती, जो कि हमारी वर्ल्डली लाइफ की है। तो सेंशुअल डिजायर की प्यास अनक्वेंचेबल है, इसलिए उसने जो कहा भाई मेरी ओल्ड एज जो है मुझे वापस दे दो, मैं बहुत ही सादगी भरा जीवन अब जीना चाहता हूँ। क्लियर? चलिए come to question 5। Do corn, gold, cattle and women satisfy the desire of man? क्या ये सब चीज़ें जो हैं आदमी की डिजायर, इच्छाएं पूरी कर सकते हैं या नहीं? So of course no, corn, gold, cattle and women, nothing can ever satisfy the desires of a man. आदमी की इच्छाएं खत्म ही नहीं होती भाई, इसलिए कहते हैं इच्छाएं अपनी कम रखनी चाहिए और ना ही हो तो बहुत ही अच्छा है भाई। ठीक है, चलो नाउ फिर से आ जाता है क्वेश्चन 1 पे, क्योंकि अब हम आगे वाले पेज पे what was Yayati famous for, यानी आगे वाला बॉक्स बना होगा उसी पेज पे। तो yayati किस चीज़ के लिए फेमस था? Yayati was famous for his devotion to the welfare of his subjects. यानी ये कब की बात कर रहे हैं बेटा? ये बिगिनिंग की। बोले मैम yayati तो ऐसा वैसा अभी इसमें कहा गया है, उल्टी उल्टी चीज़ें लिखी थी। बिगिनिंग ऑफ द लेसन में ये था भाई वो एम्परर तो थे, राजा तो वो बहुत अच्छे थे, यानी अपनी सारी चीज़ों में उनकी बहुत अच्छी मास्टरी थी। So Yayati was famous for his devotion to the welfare of his subjects. तो अपने स्टेट के लिए, अपने राज्य के लिए उन्होंने काफ़ी कुछ किया था।
Come to question 2. Why did Yayati call his sons? Yayati ने अपने बेटों को क्यों बुलाया था? So Yayati had become prematurely old because of the curse of Sukracharya. He wanted to enjoy life in the full vigor of youth. Vigor is basically energy या जोश जिसे हम कहते हैं. So he called his sons hoping that one of them would bear the burden of his old age and give his youth in return. तो उन्होंने अपने बेटों को उस उम्मीद से बुलाया था कि मेरा बुढ़ापा कोई ले लेगा और मुझे अपना जो है यूथ दे देगा वापस। ठीक है, so this is your answer. Come to question 3. What did he say to them? अब यहाँ पे देम कौन है, क्योंकि बेटों का सवाल था पीछे, तो यानी उन्होंने, yayati ने अपने बेटों को क्या कहा? He told his son that he had become prematurely old because of the curse of Sukracharya and that he wanted to enjoy life in the full vigor of youth as he had so far denied himself even lawful pleasures. ये बिल्कुल लेसन से ली गई लाइन है पूरी। उसने कहा कि भाई मैं जो है अपनी जवानी, अ, एंजॉय करना चाहता हूँ, मैंने तो करी ही नहीं क्योंकि मैं पूरा, अ, किंगडम संभालता रहा अपना, तो इस टाइम इस चीज़ों में मैंने जो है अपनी लाइफ को अच्छे से एंजॉय नहीं किया। So he requested his sons that one of them should bear the burden of his old age and give his youth in return. He also promised that the son who would bestow his youth on him would be the ruler of the kingdom. और उसने लालच के तौर पे यानी ये बात भी कह दी भाई कि जो भी मुझे अपनी दे देगा यूथ तो उसको मैं रूलर बना दूंगा, है ना, यानी यहाँ का राजा बना दूंगा। ठीक है, चलिए क्वेश्चन 4 पे आते हैं। Which son agreed to give Yayati his youth and take his old age? कौन से वाले बेटे ने माना था भाई? ऑफ कोर्स सबसे छोटा बेटा Puru, the youngest son, agreed to give Yayati his youth and take his old age. Okay, question number 5, why did Yayati go to the garden of Kuber? Lesson में आया था कि yayati को जब अपना यूथ वापस मिल जाता है तो काफ़ी साल तो वो बड़े मजे करता है, फिर भी उसको संतुष्टि नहीं मिलती, तो वो जो है कुबेर के गार्डन चला जाता है। सो यही आपका आंसर है भाई। Yayati went to the garden of Kuber as he could not quench his desire by indulging in the pleasures of the earth, on the earth. It was his effort to quench his desire that led him to the garden of Kuber, where he lived with an Apsara maiden, जहाँ पे वो एक अप्सरा के साथ रहा था। Maiden is basically an unmarried girl. ठीक है, तो क्योंकि यहाँ पे धरती पे तो उसकी कोई भी मटेरियलिस्टिक थिंग से पूरी नहीं हुई इच्छा, तो वो कुबेर के पास गया, अप्सरा के साथ रहा, तो वो भी भैया उसकी डिजायर जो है पूरी नहीं हुई थी। So this is your answer. चलिए, तो यहाँ तो हमने देखे थे जो इन बिटवीन द लेसन वाले आंसर थे। अब आते हैं जब आपका लेसन खत्म होता है उसके बाद वाले लॉन्ग आंसर क्वेश्चंस।
So question number one यहाँ पे अपना, why did Yayati become prematurely old? Why did he dislike it? So now long answer questions हैं, तो भाई आप लोग पूरा डिटेल में इसका आंसर दे सकते हैं। तो yayati क्यों प्रीमेच्योरली ओल्ड हुआ, उसे ये नापसंद क्यों था, तो वही पूरी आपको कहानी बतानी है कि भाई कर्स वाली। So here is your answer. Yayati became prematurely old as a result of a curse by Sukracharya, his father-in-law, for having wronged his wife Devyani. अब ये तो मैंने आपको कहानी बताई देवयानी की कि रॉन्ग्ड हिज वाइफ, उसने गलत किया क्या था वो आपकी बुक में मेंशन नहीं है, ठीक है। तो ये चीज़ अपने को याद है कि भाई उसने जो है एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर किया था उसके होते हुए, वाइफ के होते हुए, तो इसीलिए जो है शुक्राचार्य यानी देवयानी के पिताजी हुए और yayati के कौन हुए, ससुर जी हुए, तो उन्होंने जो है उसको क्या दिया, कर्स, कर्स बेसिकली श्राप दिया। श्राप किसका, कि तुम जो है अपनी एक्चुअल उम्र से बहुत ज़्यादा ओल्ड हो जाओ। He disliked this as it destroyed his beauty and made his life miserable. Besides, he had not had his feel of the joys of life, for he did not know that he would become so old so suddenly. यानी और उसने कहा कि यार अभी तो मैंने, एक होता है ना वो आ, ऐसी प्यास जो बुझती नहीं है कि यार नहीं नहीं अभी तो मैंने अपना जीवन जिया ही नहीं था, मैं तो एकदम से बूढ़ा हो गया, है ना। So now he was filled with a strong desire to enjoy his life in the full vigor of youth. तो अब उसके अंदर बहुत ही तीव्र इच्छा आ गई कि अब तो जो है मुझे अपनी जवानी बहुत अच्छे से enjoy करनी है, सारे सुख जो है मुझे यूथ के लेने हैं। So I hope it is clear कि वो क्यों ओल्ड हुआ प्रीमेच्योरली और उसे ये क्यों नापसंद था। चलिए क्वेश्चन नंबर वन होता है यहाँ पे। Now come to question number two. In order to enjoy the pleasure of youth, Yayati wished to take the youth of one of his sons. Was he right in doing so? Explain with arguments on your या of your own. So again ये कुछ आंसर्स होते हैं which you need to answer. अब अगेन इंग्लिश लिटरेचर में तुम जो है बिल्कुल कॉपी पेस्ट करके आंसर मत लिखना, अपनी थिंकिंग भी उसमें डाला करो। Why am I giving you these answer? To give you an idea कि भाई आंसर ऐसे लिखा जाता है इस तरीके से। If you have your own points कि नहीं मैम मुझे ये भी लगता है, तो put it up, because what happens in literature, Hindi English या कोई भी आप ऐसा ले लो लिटरेचर का सब्जेक्ट, उसमें होता क्या है, कोई एक पर्टिकुलर बात नहीं होती है यार। जैसे अगर मैं कहूँ मैथ्स में फाइव फाइव प्लस फाइव टेन है तो वो हर दुनिया में टेन ही होगा ना, इधर उधर टेन ही होगा। लेकिन लिटरेचर में क्या है कि हमारे अलग अलग ओपिनियन थॉट्स आ सकते हैं। तो अगर ये क्वेश्चन है तो तुमको अपने खुद के थॉट प्रोसेस से बताना है कि yayati ने अपने बेटों से फिर यूथ मांग लिया है ना, इतना लालची हो गया था वो, इतना लोभी हो गया था, तो क्या ये बात सही थी, आपको एक्सप्लेन करना है। So here I have given an answer for help.
Every person has the right to enjoy the pleasures of youth. ये तो सही बात है भाई, सबको अपनी जवानी जीने का बहुत ही पूरा अधिकार है। तुमको जो भी मज़े करने हैं लाइफ के, दोस्तों के साथ घूमना है, फिरना है, है ना, तुमको कोई एक्टिविटी परस्यू करनी है, you can surely do it, there is nothing wrong in this. However there is a proper time for everything, हर चीज़ का एक सही वक्त होता है। Yayati should have enjoyed the pleasures of youth along with his other duties and responsibilities. तो yayati को किसी चीज़ में इतना ज़्यादा भी नहीं, अगर वो अपना राज्य संभाल रहा था तो उसमें इतना ज़्यादा वो खो गया कि बाकी चीज़ें नहीं कर पाया। तो मैं भी खुद ये प्रेफर करती हूँ और स्टूडेंट्स को यही सजेस्ट करती हूँ कि अपनी लाइफ को बैलेंस में लेके चलो। तुम ये मत सोचो कि आज मैं ये सब इतना कर लेता हूँ फिर बाद में मज़े करूँगा, बाद कभी नहीं आता है, ठीक है। पर्सनल एक्सपीरियंस से हम कह रहे हैं, ये कोई बात नहीं आता है। Every time whatever you are doing, आज तुम पढ़ाई कर रहे हो, है ना, कोई भी बहुत ज़्यादा कोई कॉम्पिटेटिव की तैयारी कर रहा है तो इन्जॉय दैट प्रोसेस। कोई इस लेवल या कोई स्टेज नहीं आएगा जहाँ तुमको बहुत मज़ा आने लगेगी, ऐसा नहीं है। So if you are doing the thing, enjoy things that way. तो आज अगर तुम स्कूल टाइम में हो, पढ़ाई कर रहे हो, तुमको लगता है नहीं कॉलेज जाएंगे सब बढ़िया होगा, कॉलेज में लगेगा नहीं आगे पीएचडी कर लेंगे तब बढ़िया होगा, जॉब मिल जाएगी, there is nothing like that, ऐसा कोई लेवल नहीं होता है। तो सेम चीज़ इसी आंसर में मैंने पुटअप कर दी कि भाई तुम्हें जो है अलॉन्ग विद अदर ड्यूटीज चीज़ों को एंजॉय करते जाना है। I hope it is very clear, समझ आया? और देखो, और आगे अपन ने ज्ञान दिया है भाई, देखो, if he had denied himself even lawful pleasures it was his fault and this in no way entitled him to rob one of his sons of his share of worldly pleasures. तो यानी अगर उसने खुद को अपने बेसिक जो है जीवन के सुखों से भी उसने वंचित यानी डिनाई किया है तो उसकी खुद की गलती थी। And there is no way entitled him to rob, यानी उसको और ये कोई उसका अधिकार बिल्कुल भी सही नहीं था कि रॉब करना तो होता है मतलब चोरी करना। तो यहाँ पे उसने क्या चोरी करना चाहा, अपने बेटों का जो उनकी उम्र है वो वो चोरी करना चाहता था कि उनके सुख उनके प्लेजर्स वो खुद लेना चाहता था। अब नेक्स्ट पैरा में क्या है, it is true that the sons should also think of their father's happiness and what Puru did was right from the view point of a true son. देखो it is always about view point, देखने के नजरिए से बात होती है, ठीक है। आज अगर हम इस वे से देखें कि yayati ने अपनी वाइफ के साथ गलत किया और उसको उसकी जवानी वापस नहीं मिलनी चाहिए थी, ये अपना व्यू पॉइंट सही है। अब अगर मैं पुरु की जगह हूँ, वो तो बेटा है ना भाई, बेटा क्या सोचेगा कि मेरे फादर ने मेरे लिए इतना किया है तो आज अगर वो कोई चीज़ मांग रहे हैं मैं उसे नहीं दे पाऊँ तो, तो Puru as a son view point उसने ये चीज़ बिल्कुल सही करी है। However, what Yayati requested was not befitting a father. लेकिन yayati पिता होने के नाते उसने जो चीज़ मांगी है, बीफिटिंग यानी एक फादर के रोल पे वो बिल्कुल चीज़ सूट नहीं कर रही है। तो जब भी, भी एक चीज़ याद रखा करो, कभी भी लिटरेचर में अपने आंसर्स देते हो ना तो बैलेंस में दिया करो, एक व्यू पॉइंट को बहुत ज़्यादा ऐसे मतलब दमदार मत रख दिया करो। बैलेंस में आंसर दोगे ना तो आंसर जस्ट जो भी चेक करेगा तुम्हारा उसको भी लगेगा हाँ भाई बहुत ही सेंसिबल इंसान है ये, ठीक है। He should have accepted his fate gratefully, gracefully, यानी उसके जो पिता हैं yayati को जो फेट, फेट बेसिकली क्या है यहाँ पे किस्मत, जो उसकी किस्मत में आया, नेचर से आया, नेचुरली उसे एक्सेप्ट करना चाहिए था और उसे बदलने की कोशिश नहीं करनी चाहिए थी। ठीक है, तो ये होता है अपना पूरा answer number 2। Moving on to question number 3, write in your own words the response of the first three sons to their father's request. पहले तीन जो बेटे थे, तीन बड़े जो बेटे थे, उन्होंने अपने पिता की रिक्वेस्ट पे कैसे रिस्पॉन्ड किया ये बताओ। तो अपन बता देते हैं भाई, अपने थोड़े वर्ड्स में, अपना तुमको डायरेक्ट स्पीच नहीं लिखना है, इनडायरेक्ट स्पीच लिखना है। इनडायरेक्ट स्पीच यानी डबल इन्वर्टेड कॉमास मत लगाना, एग्जैक्ट लाइन नहीं बोलनी है, उसको इनडायरेक्ट में बदल के बोलना है। सो, जैसे देखो, the first three sons outrightly rejected the proposal of their father. Outrightly यानी सीधे, उसी वक्त सीधे मुंह बिल्कुल रिजेक्ट कर दिया कि नहीं भाई, हम जो है अपनी जवानी नहीं देंगे। पहला आता है the eldest son said that. अब क्योंकि इनडायरेक्ट स्पीच है तो देखो क्या वर्ड आ जाता है, सेड that. उसने कहा that the women and servants would mock him if he took upon himself his father's old age, कि जो औरतें हैं, जो लेडीज़ हैं, जो हमारे नौकर चाकर हैं, ये मेरा मजाक उड़ाएंगे अगर मैंने जो है आपका बुढ़ापा ले लिया तो। The second son declined the proposal by saying that old age destroys not only strength and beauty but also wisdom and he was not strong enough to do that. तो सेकंड वाला कहता है कि यार देखो पापा, ओल्ड एज में सिर्फ स्ट्रेंथ, शरीर की ताकत और सुंदरता नहीं चली जाती, लेकिन विजडम, एक सोचने की जो क्षमता होती है ना, बुद्धिमत्ता, वो भी चली जाती है, तो हमसे तो ना हो पाएगा। उसने भी मना कर दिया। तीसरे सन ने क्या कह के मना किया था ये देखते हैं। The third son pointed out the helplessness that the old age brings with it, inability to ride a horse or an elephant, in addition to faltering speech. He refused to be in such a helpless plight. आपको तुमको ना ऑब्जर्वेशन बहुत अच्छा रखना है इसमें। एक बार बुक खोल के देखना, लड़कों ने जो इनके बेटे थे उन्होंने एग्जैक्ट लाइंस क्या कही थी और उसको हमने इनडायरेक्ट में कैसे बदला है। पॉइंटेड आउट द हेल्पलेसनेस, यानी ओल्ड एज के साथ कैसी मजबूरी आ जाती है। एक तो हम घोड़ा और एलिफेंट जो है राइड नहीं कर पाएंगे, स्पीच जो है लड़खड़ाएगी, बोलने में दिक्कत आती है, हैं, धीरे धीरे बोलते हैं, चबा चबा के बोलते हैं, और ये सब चीज़ें होंगी। तो उसने कहा कि भाई नहीं, ये भी मुझसे ना हो पाएगा, इस टाइप की कंडीशन जो है मैं बिल्कुल नहीं ले सकता हूँ। सो आई होप आंसर क्लियर है। चलिए coming to question number 4, how did the fourth son responded to his father's appeal? How would you have responded if you were the fourth son? तो अब आते हैं, देखो तीन बेटों ने तो मना कर दिया था, तो पिताजी तो काफ़ी गुस्सा हो गए थे। अब चौथे बेटे से फादर ने क्या अपील करी है ना, और उसने क्या, क्या अपील तो नहीं, कैसा रिस्पॉन्ड किया उसने अपने फादर की अपील पे। एंड पहले ये क्वेश्चन का आंसर देना, देन दूसरे पैरा में बेटा तुमको ये भी आंसर देना है। पूछा जा रहा है कि अगर तुम होते fourth son, if you were in the place of the fourth son, then तुम कैसे रिस्पॉन्ड करते। तो आइए देखते हैं आंसर।
The fourth son begged to be forgiven as this was a thing he could by no means consent to. तो यानी फोर्थ बेटे को अपने पिता से प्यार तो बहुत था, लेकिन उसने बेग किया, यानी मुझे माफ़ कर दो लेकिन मैं ये नहीं कर पाऊंगा। कंसेंट यानी इस चीज़ में अपनी हामी नहीं दे पाऊंगा। An old man has to seek the help of others even to keep his body clean, which is the most pitiful plight. उसने कहा कि भाई एक बुढ़े इंसान को अपना शरीर को साफ रखने के लिए भी, चीज़ें करने के लिए भी दूसरे की मदद लेनी पड़ती है एक टाइम पे। तो बोला वो बहुत ही ज़्यादा पिटीफुल कंडीशन है, तो ये तो मैं नहीं इमेजिन कर सकता, इसलिए चौथे बेटे ने जो है मना कर दिया। अब नेक्स्ट में हम आंसर देंगे अगर हम होते fourth son, so this answer you can formulate on your own as well. आप अपने ओपिनियन भी रख सकते हो। जैसे मैंने यहाँ लिखा है if I were the fourth son, अगर मैं, अच्छा एक चीज़ याद रखना, I was, कुछ बच्चों का डाउट रहता है कि आई के, इफ आई के बाद वॉज आएगा, तो बेटा अगर कोई भी विश होती है या जैसे इफ, अगर मैं इमेजिन कर रही हूँ कि अगर मैं होती, तो उसके साथ वॉज नहीं वर आता है। I hope it is clear. So if I were the fourth son, I would respond in the same manner. I would try to understand the urgency and do everything to lessen the grief of my father. तो मैं जो है बात को समझती, हालात को समझती, और कुछ भी हो सकता अगर मेरे पापा का जो है जो भी बोझ है तो तकलीफ है कम हो सकती, तो मैं ज़रूर करती, मैं करता, क्योंकि सन है अभी तो हम यहाँ पे। I would remember all good things my father had done for me and seize the opportunity to do something in return. यानी अगर मैं चौथा बेटा होता तो मैं सोचता कि जितनी भी अच्छी चीज़ें जितनी सारी बचपन से लेके अभी तक मेरे फादर ने मेरे मेरे लिए की हैं, तो मैं उस अपॉर्चुनिटी को सीज यानी बिल्कुल जाने नहीं देता एंड उनके लिए कुछ कर देता, यानी उनको रिटर्न में जो है अपना यूथ ज़रूर दे देता। ठीक, चलिए come to question five. Why did Puru agree to give his youth to his father and take his father's old age in the bargain? Did he do the right thing? तो अब जो सबसे छोटा बेटा है पुरु, उसने अपना यूथ क्यों दे दिया और क्या उसने ये सही चीज करी है? So the answer is Puru agreed to give his youth to his father and take his father's old age in the bargain because he was moved by filial love. He could not see his mighty father begging for anything. He could not bear the disappointment of his caring father. यानी उसको बहुत ज़्यादा प्यार था अपने पिता से, उसको ये अच्छा नहीं लग रहा था कि उसके फादर जो है किसी चीज़ के लिए उनसे इतनी भीख मांग रहे हैं कि मुझे ये चीज़ दे दो। तो उसे जो है अपने फादर की बहुत चिंता हुई कि ओल्ड एज में उन्हें इतनी तकलीफें हो रही हैं, ये सब हो रहा है, तभी उसने डिसाइड किया कि मैं जो है अपना यूथ उन्हें दे देता हूँ।
तो this was the first part of the answer. Second part है तुम्हें बताना है क्या उसने सही चीज करी है। So again this will be in your opinion. From the rational point of view, Puru might have erred. Erred का मतलब होता है गलती करना, मिस्टेक करना। तो अगर हम रैशनली सोचें तब पुरु ने तो गलती करी है क्योंकि उसके फादर ने जो है उसकी मदर को चीट किया था, उसकी तो नहीं मतलब उनकी वाइफ को, देवयानी को चीट किया था। But from the point of view of a son's duty to his father, लेकिन अगर हम एक सन, एक बेटे की ड्यूटी के हिसाब से देखें तो what he did was very right. A son's life is the blessings of his father. His very existence is because of his father. अगर एक बेटा है या बच्चे हैं तो क्यों है? It is because of their father as well. The latter also saves his son from all hardships and prepares him for the future. Latter का मतलब यहाँ क्या होता है? ये लेटर नहीं है और ये खत वाला लेटर भी नहीं है, ये है L A double T E R. हम यूजुअली जब भी लिख रहे होते हैं और दो लोगों का मेंशन करते हैं या दो चीज़ों का, तो उसमें हम ये दो वर्ड यूज करते हैं बेटा, याद रखना, former and latter. Former word कब आता है? पहले वाले की जब हम बात करें, तो जैसे पहले हम अगर पुरु की बात कर रहे हैं तो यहाँ पुरु हो गया फॉर्मर, और दूसरे में हमने किसकी बात की है? फादर की बात की है, तो फादर कौन हो गए? लैटर, यानी दूसरा वाला। तो देखो यहाँ पे क्या लिखा है, डायरेक्टली लिख दिया तो लोगों को समझ ही नहीं आता लैटर कौन है भाई। The latter also saves his son, latter यानी दूसरा, दूसरा कौन? फादर की बात है। तो पिता ने भी जो है उन्होंने भी अपने बेटे को बाकी चीज़ों से बचाया, उसको शासन दे दिया और बाद में उनके लिए अच्छा भी किया कि भाई तुम जो है अपने फ्यूचर के लिए प्रिपेयर हो जाओ, शासन अभी से संभालने लगो, जबकि वो सबसे छोटा बेटा था फिर भी उसको किंगडम दे दिया। If such a loving father is caught in a predicament, it is the duty of the son to protect him. Predicament is basically एक पेनफुल सिचुएशन है, डिफिकल्ट सिचुएशन। तो ऐसे ही देखो फैमिली फैमिली होती है भाई, कोई भी सिचुएशन आती है तो एक दूसरे की हेल्प करनी चाहिए। तो अगर देखो बच्चों पे प्रॉब्लम आती है तो पेरेंट्स हेल्प करते ही हैं। सो यही ड्यूटी निभाई है बेटे ने जब उसके फादर पे ये problem I. Yayati can not be defended for making such a request, but Puru's act of accepting the request suggest the nobility of his character. खैर yayati ने ये चीज़ मांग के गलत किया है, एज अ फादर उसे ये चीज़ नहीं मांगनी चाहिए थी, लेकिन पुरु ने अच्छी चीज़ करी और इससे पता चलता है कि उसका जो है वो कितना नोबल इंसान था एंड कितना सेंसिबल इंसान था। So I hope it is clear. Answer भी दे दिया, व्यू पॉइंट भी शेयर हो गए। चलिए आगे आते हैं question 6। Is it right for a father to make such a request to his sons as Yayati did? क्या एक पिता के लिए सही है अपने बेटों से उनकी जो है यूथ मांग लेना जैसा yayati ने किया? तो इसका आंसर हम देंगे नो।
It is not right for a father to make such a request to his sons as Yayati did. A father is a role model for his sons. He should set a high examples of character before them. If the father becomes helpless before sexual pleasures, the son will also find it difficult to resist them. Yayati should have accepted his old age gracefully and taught his sons how to tackle the adversities in life. तो अब इसमें हमने क्यों नो कहा है कि भाई देखो फादर हम यूजुअली कहेंगे घर में फादर हुए मदर हुए, यहाँ तो फादर की बात हो रही है, तो एक बोलते हैं ना रोल मॉडल जैसा, जैसा उनका कैरेक्टर होगा कहीं ना कहीं बच्चे भी वो कैरेक्टर डेवलप करेंगे। अब इसमें yayati को जो है वर्ल्डली प्लेजर्स, लाइफली डिजायर्स, इन सब की थी, तो कहीं ना कहीं बेटों में भी वो आ जाएगी, है कि नहीं, क्योंकि उन्हें लगा अगर हमारे पेरेंट्स ऐसे हैं तो हम भी ऐसे क्यों नहीं हो सकते हैं। तो इसलिए yayati को जो है, जो उसका फेट था, जैसा उसकी किस्मत में आया था, जो उसके भाई कर्म थे उसको फिर से आए, तो उसको वो ग्रेसफुली एक्सेप्ट करना चाहिए था और अपनी जीवन की मुश्किलों को हैंडल करना चाहिए था। ठीक है, सो ये होता है हमारा answer number 6। Moving on to question number 7. Were the four sons justified in refusing their father's request? If yes, give reason. तो ये आपके ऊपर क्वेश्चन है, क्या आपको लगता है जिन चार बेटों ने मना कर दिया क्या वो अपनी जगह सही थे? अगर हाँ तो आप रीजन दो भाई क्यों। सो, हम इस आंसर को व्यू पॉइंट की तरह से देंगे भाई, फ्रॉम द वर्ल्डली और मटेरियलिस्टिक पॉइंट ऑफ व्यू, यानी संसारी जीवन के हिसाब से देखें तो द फोर सन्स में be justified in refusing their father's request. तो, तो वो अपनी जगह सही थे। क्यों? क्योंकि वर्ल्डली हिसाब से देखो तो भाई उनको हक था, भाई उनकी एज थी, दे हैड द राइट कि वो अपनी उस लाइफ को जिए। After all every individual has the right to enjoy his share of pleasures. However ideally the four sons were not justified in refusing their father's request. तो वर्ल्डली पॉइंट ऑफ, मैंने वही कहा आंसर जब भी तो पॉइंट ऑफ व्यू से दिया करो, क्लियरली लिख के कहा करो, वर्ल्डली पॉइंट ऑफ व्यू से कहें तो भाई वो सही थे, उनको जवानी जीनी थी अपनी, लेकिन आइडियली अगर कहें अगर बेटे के तौर पे, तब उन्होंने जो है सही नहीं किया अपने पिता की इस रिक्वेस्ट को मना करके। ठीक है, तो हमने अगेन मैंने क्या कहा, आंसर कैसे दिया करो, बैलेंस टाइप के दिया करो। चलो, Yayati's request might not have been very graceful and befitting his fatherly stature, but the way the four sons refused and highlighted the predicament of the old age was not very ideal. इसका मतलब क्या है, yayati की मानते हैं रिक्वेस्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छी नहीं थी, बीइंग अ फादर वो ऐसी चीज़ मांग रहा था, लेकिन जैसे उनके बेटों ने एकदम रिफ्यूज़ कर दिया, एकदम ही मुंह पे मना कर दिया कि नहीं नहीं ओल्ड एज में तो ऐसा होता है ऐसा होता है, ये भी कहीं ना कहीं गलत था। They refused because they were not ready to accept the miseries of the old age. क्योंकि देखो ओल्ड एज तो वैसे बताऊँ तो सबकी आनी है, लेकिन उन्होंने मना क्यों कर दिया, क्योंकि अभी नहीं चाहिए थी उन्हें, क्योंकि उन्हें लगता है कि शायद हाँ कुछ टाइम और जिएंगे तो लाइफ की जो सेटिस्फैक्शन है वो मिल जाएगी, लेकिन याद रखना ये कभी नहीं होता है, है ना। हमें लगता है कि नहीं नहीं धीरे धीरे बुढ़ापा आएगा, उम्र बढ़ेगी तो सब होता जाएगा, but that is not true. कहीं ना कहीं हमें जो है at this point of time ही अपनी लाइफ में हमेशा सेटिस्फाइड रहना चाहिए। तो यही बात यहाँ पे कही गई है that an ideal son must always be ready to do everything in his capacity to please his father, his creator on the earth. तो आइडल सन, चलो यहाँ पे तो हमको क्योंकि लेसन के हिसाब से है, लेकिन प्रैक्टिकली सन डॉटर जो भी हो अपने पेरेंट्स के लिए या अपने गार्जियंस के लिए you should be ever ready to do anything. अब वो चाहे उनके प्रॉफिट के लिए हो, तुम्हारे लॉस के लिए, but every time you should be ready to do, because they are the only creators, यानी हमें बनाने वाले धरती पे तो वही हैं भाई। तो इसीलिए जितना भी होता है we should always try to keep them happy. I hope it is very clear. चलिए question 8, what lesson do you learn from the story? तो भाई बताइए आपने इस लेसन से क्या सीख आपको मिली है। ये आंसर कोशिश करो कि आप खुद से तो इसको थोड़ा कोट करना, मैं जो आंसर दे रही हूँ उससे सिर्फ आइडिया लेना, ठीक है। मैं जानना चाहती हूँ आप लोगों ने एक्चुअल में क्या सीखा है। So Yayati gives us a very good lesson on the insatiable nature of sexual desire. Insatiable यानी जो कभी भी पूरा नहीं हो सके, इस टाइप के डिजायर के बारे में जो है बहुत अच्छी सीख दी है। We come to know that no object of desire, corn, gold, cattle and women. अब यहाँ पे कॉर्न, गोल्ड, कैटल, वुमेन इसलिए लिखा है क्योंकि बेटा तब की बात है। कैटल बोलोगे मैम भेड़ बकरी का हम क्या करेंगे, यहाँ पे तुम कैटल तब की बात मानो, आज के लिए तुम गाड़ी बंगले ये सब मान लो, या कोई मटेरियलिस्टिक थिंग मान लो, कोई तुम्हें पर्टिकुलर चीज़ चाहिए, कोई गैजेट चाहिए वो ले लो, गोल्ड बहुत सारी सोने की पाँच छः अंगूठियाँ पहन के, मतलब हर उंगली में सोने की अंगूठी है भाई, यहाँ बहुत सारी चीज़ें हैं। या वुमेन या फिर आप जो है अपना ऑपोजिट जेंडर मान लो कि भाई हमको पार्टनर मिल जाएगा तब जो है हम जीवन में संतुष्ट हो जाएंगे। Nothing can ever satisfy the desire of man. The more the indulgence in sexual pleasures, the more insatiable it becomes. यानी जितना जितना ज़्यादा आप इन डिज़ायर्स में, इन दुनियादारी इच्छाओं में डूबते जाओगे, उतना ही वो और ज़्यादा बढ़ती जाएंगी। अगर तुम्हें लगेगा कि थोड़ा सा ये आज हम एंजॉय कर ले, फिर कल तो सब ठीक हो जाएगा, इतना नहीं करना होगा, बट वो धीरे धीरे जो है प्यास बढ़ती जाती है। We can attain peace only by mental pose beyond likes and dislikes. ये प्रॉपर आंसर जो है हमने अकॉर्डिंग टू द लेसन दिया है। आपको शांति कब मिल सकती है? जब इन पसंद नापसंद की चीज़ों से आप बिल्कुल ही दूर चले जाओ, या इनके अगेंस्ट जो मोर्चा होती है, जो आपको लगता है कि नहीं नहीं इनके बिना तो कुछ नहीं हो सकता, उन सबसे दूर चले जाओ, then also you can attain peace. Now question answer तो खत्म होते हैं हमारे इसी लेसन में, यानी आपकी बुक में क्वेश्चन आंसर के बाद कॉम्पोजिशन दिया है। कॉम्पोजिशन बेसिकली राइटिंग स्किल्स होते हैं, तो इन बिटवीन चैप्टर भी इंपॉर्टेंट रहते हैं क्योंकि ये वाले क्वेश्चंस भी पूछ लिए जाते हैं। सो, यहाँ पे आपका कॉम्पोजिशन है पैराग्राफ राइटिंग। सो मैं हमेशा कहती हूँ paragraph writing one of the most important things है English में, क्योंकि चाहे तुम्हें आंसर लिखना हो, तुम्हें लेटर लिखना हो, ऐसे लिखना हो, नोटिस कुछ भी लिखना हो, पैरा लिखना तो आना चाहिए। तो यहाँ पे टॉपिक है Write a paragraph in about 100 words on the relationship between parents and son. यानी पेरेंट्स और बच्चों के बीच में, सन दिया है, बेटे के बीच में भी लिख सकते हो, बच्चों के बीच में भी, you can like kind of relatable जो है आपको पैराग्राफ लिखना है, बहुत ज़्यादा नहीं, इन अबाउट 100 वर्ड्स में। So again how can you practice this, क्योंकि अभी तो ये टॉपिक है, ज़रूरी नहीं कि एग्जाम में भी ये टॉपिक हो। तो मैम कैसे, बहुत बच्चे कहते हैं मैम स्पेलिंग याद नहीं होती है, वोकेबलरी अच्छी नहीं है, ये कैसे कर लें। तो भाई कोई दवाई आती है तो मुझे भी दे देना, क्योंकि दवाई तो आती नहीं है, इसके लिए हमें थोड़ी मेहनत तो करनी पड़ेगी। तो मेहनत कैसे करेंगे, यहाँ मैंने तो दिया है पैराग्राफ, लेकिन उससे पहले वीडियो पॉज करके थोड़ा टाइम लेके खुद लिखो ये पैराग्राफ कि तुम्हारे दिमाग में कितनी थिंकिंग चलती है, ये तो देखो कैसा लिख सकते हो। उसके बाद check the paragraph that I have given over here so that you can improve. So here is the paragraph. The relationship between the parents and the child is amongst the most prominent relationships in the life of an individual. तो चाहे ये टॉपिक हो या कोई भी टॉपिक हो, जब भी शुरुआत करते हैं ना टॉपिक का थोड़ा तुम जो है ना इंट्रोडक्शन दो कि पेरेंट्स और बच्चों का रिलेशनशिप कैसे होता है। पूरी दुनिया में किसी एक इंडिविजुअल की लाइफ में सबसे ज़्यादा ज़रूरी रिलेशनशिप ही होता है। Young children depend on their parents to provide them with fundamental needs, as well as their parents provide their children with guidance and support to build their future generations. हम हमेशा से कहते हैं कि बच्चा जब यंग होता है, बोलते हैं ना बिल्डिंग स्टेज होती है तब बच्चों की, ताकि क्योंकि आप जो उनको हम कहते हैं संस्कार दोगे, चीज़ें दोगे, वो वहाँ पे एक बिल्ड हो जाती है, इमारत होती है ना, पहले ईंटें बिछाते हैं अच्छे से स्ट्रॉन्ग ईंटें। तो वही है कि जो यंग चिल्ड्रन होते हैं, पेरेंट्स उनके लिए फर्स्ट पर्सन ऑफ कॉन्टैक्ट होते हैं, तो जैसा वो सिखाएंगे बच्चे वही सीखते जाएंगे। Communication is the source of social structures and the value of the partnership or its collapse lies in it. And इसी बीच में यानी ये जो गाइडेंस ये सब पढ़ना है, उसमें सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होती है कम्युनिकेशन। आपस में कम्युनिकेशन गैप जब हो जाता है ना, ये तो चलो छोटे बच्चों तक तो ठीक है, जैसे अपन बड़े होते जाते हैं ना, कहीं ना कहीं फैमिली में कम्युनिकेशन गैप बहुत आने लगता है। यानी हम ऐसा सोच लेते हैं कि मम्मी या पापा ऐसा सोचेंगे, तो फिर हम ऑलरेडी उस चीज़ से नाराज़ होकर उनसे दूर हो जाते हैं। यानी ऐसी काफ़ी सारी चीज़ें होती हैं। तो यानी पेरेंटिंग में एंड बीइंग अ डॉटर और अ सन, आपको भी ये समझना चाहिए कि communication is the biggest source. क्यों? क्योंकि एक चीज़ बहुत प्रोमिनेंट होती है जिसे हम कहते हैं पेरेंट्स और बच्चों के बीच में बेटा जनरेशन गैप। तो जनरेशन गैप उनकी मर्जी से भी नहीं आया, तुम्हारी मर्जी से भी नहीं आया, तो गलती तो दोनों की नहीं है। तो आज अगर हमको, जैसे बहुत ही सिंपल सा एग्जाम्पल है, कुछ बच्चों को लगता है कि हमारे parents they are not modern enough कि हमें पार्टी वार्टी में नहीं जाने देते भाई, तो बेटा गलती उनकी भी नहीं है, उनके टाइम में जब थी नहीं तो उन्हें कैसे पता, या उनके टाइम में ये सब कल्चर नहीं था। तो तुम जो है कम्युनिकेशन करके यू कैन एक्सप्लेन देम कि ऐसा ऐसा है, तुम खुद में भरोसा दिलाओ। If you are a trustworthy person your parents won't complain to you. तुम उन्हें थोड़ी चीज़ें सिखाओ, वो तुम्हें थोड़ी चीज़ें सिखाएंगे। तो यानी कम्युनिकेशन जो है एक ब्रिज रहता है between parents and their children. तो ये मैंने इतना क्यों सुनाया भाई, क्योंकि जो मैं आइडियाज़ देती हूँ ना वो तुम अपने हिसाब से लिख सकते हो, एग्जैक्ट लाइंस कॉपी पेस्ट करके मत आना, अपने थोड़े आइडियाज़ भी इसमें फॉर्मुलेट कर सकते हो। ठीक है, आगे और देखो, Mothers have a significant and strong influence on the communication skills and behavioral patterns and well-being of children. तो हमेशा से ही पहले से ये रहा है, माएँ जो होती हैं वो सबसे बड़ा बोलते हैं ना ब्रिज होती हैं बिटवीन पेरेंटिंग में और बच्चे में। यानी हम जितनी सबसे ज़्यादा बात मैक्सिमम लाइक मैक्सिमम केसेस में होता है मम्मियों से बहुत ज़्यादा बात करते हैं, पापा से कहीं ना कहीं एक वो चाहे डर वाली फीलिंग हो या कुछ बोलते हैं ना एक फॉर्मल टाइप की बातें रहती हैं। लेकिन आज के टाइम में थोड़ा डिफरेंट है। But somehow today men are attempting to become much more deeply involved, affectionate and emotional with their children in the new changing world of fatherhood. तो यानी आज के टाइम की मैं बात करूं तो अब तो यार बहुत देखा है कि फादर्स काफ़ी इन्वॉल्व, काफ़ी अफेक्शनेट होते हैं, क्योंकि दो टाइप की चीज़ें हैं भाई, because mothers are also working these days. तो ये रहता है फादर्स भी जो है बहुत ज़्यादा अपना कॉन्ट्रीब्यूशन दे रहे हैं ताकि बच्चा जो है उनसे भी कनेक्टेड रह सके, या कोई प्रॉब्लम आए तो सिर्फ मम्मी को नहीं पापा को भी हम बहुत अच्छे से बता सके, है ना। So changing world of fatherhood, यानी पिताओं का जो चेंजिंग वर्ल्ड है फादरहुड का, उसमें जो है मेन भी काफ़ी ज़्यादा पार्टिसिपेट कर रहे हैं। बहुत लंबा नहीं लिखेंगे, हंड्रेड वर्ड्स का ही था। अब अगर तुम में बहुत ज़्यादा जनरल नॉलेज है, किताबें विताबें पढ़ते हो, तो तुमको याद आएंगे किसी किसी के कोट्स। कोट्स बेसिकली कही हुई बातें, तो अच्छी रीडिंग रखोगे तो कही हुई बातें याद आएंगी। जैसे यहाँ पे मैंने एक बात लिखी है, the best inheritance a parent can give his children is a few minutes of his time each day. यानी हम बोलते हैं ना, हमें अपने माँ बाप से क्या मिला, ज़मीन मिली, जो मिला, वसीयत, जैसे बोलते हैं ना, आई थिंक वसीयत में कहते हैं क्या मिला। तो यहाँ पे हम ये कहते हैं, एक ओ ए बेटिस्टा है, उन्होंने ये लाइन कही थी बेसिकली, जिसे हमने इन्वर्टेड कॉमा में डाला है, कि सबसे अच्छी चीज़ विरासत में, हाँ विरासत में आप अपने बच्चों को क्या दे सकते हो, that is few minutes of your time each day. हर दिन अपना जो है कुछ कुछ टाइम अगर आप उन्हें दोगे, that is the best thing you can ever give it to them. Be it आप उनके साथ कम्युनिकेट करो, नॉर्मल लाइफ के बारे में बात करो, एनीथिंग, अगर आप वो दे दिया तो यानी आपने जो है बहुत बड़ी, यानी कुछ लोग होता है ना कि हम अपने बच्चों को ये गाड़ी दे के जाएंगे विरासत में, ज़मीनें हैं, आ, दादा परदादाओं की ज़मीनें रखी हुई हैं, बढ़िया ये दिया है, तुमने क्या दिया अपने बच्चों को भाई? नहीं, अगर कोई पेरेंट अपने बच्चों को अपना टाइम दे सकता है each day, that is the biggest thing of all. ठीक है, तो ये था पैराग्राफ था, अपने हिसाब से उसको थोड़ा आप बिल्कुल कोट कर सकते हैं। I hope it is clear. चलिए, so with this we end the question answers of chapter number 2 yayati. Hopefully भाई डाउट्स क्लियर हुए होंगे, होते हैं तो कमेंट सेक्शन में बताया करो ताकि हमें भी मोटिवेशन मिलता रहे। वीडियो को लाइक एंड शेयर अपन ज़रूर करेंगे। एंड अगर अपडेट्स चाहिए, कनेक्टेड रहना है, so you can also follow us on our social media handle जैसे कि Instagram. In the next session हम इसी पर्टिकुलर चैप्टर का ग्रामर सेक्शन कवर करेंगे, तो वीडियो बिल्कुल देखना। See you all in the next session, till then good bye.